कि नमस्कार दोस्तों मैं हो जिगनिश्परमार और आप सबका स्वागत करता हूं मेरी इस चैनल निवेश ग्यान में आज इस वीडियो में हम बात करने वाला है आपने अगले पार्ट में आपको बताऊं गए आपको फ्रीडर में अंलाइन इंवेस्ट करना है तो कैसे कर सकता है तो इसके लिए आपको इस वीडियो को अंध्य तक देखना चाहिए पसंद आया तो लाइक किजिए कमेंट कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब् चाहूंगा कि मैं जो ऑनलाइन प्लेटफर्म यूज करता हूँ जिसका नाम है फंस बजा जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है वहाँ से आप भी उस पर साइनिंग कर सकते हैं और आप भी फ्रीड़म एसाइब में इन्वेस्ट कर सकते हैं ये बहुत ही अ सारे की सारी एमसी में इंवेस्टमेंट कर सकता है बेशक्त ये एक रेगुलर प्लान है डिर्यट नहीं है लेकिन ये जो ऑनलाइन प्लेटों में बहुत ही बढ़िया है आपको एक पार अवर्श्य है इसके अंदर इंवेस्टमेंट करके इसका अन्भो करना चाहिए इसके अंदर आपको पहले sign up करना पड़ेगा, उसके लिए 3 step की procedure है, email registration, उसके बाद ने mobile registration, फिर आपका PAN card के base पे, आपका KYC flash होगा और आपकी bank details, उसके बाद ने one time physical mandate या तो फिर email अपको register करना होगा, और यतनी process complete होने के बाद, आप कोई भी AMC की कोई भी scheme में investment कर सकता ह तो यहाँ पर हम लोग सिर्फ देखेंगे कि Freedom SIB में invest कैसे कर सकता है, तो यहाँ पर हम शुरुआत करेंगे direct login से, मान लिजी कि आपका account activate हो चुका है, create करके पूरी सारी की सारी procedure complete हो चुकी है, तो उसके बाद में investment कैसे कर सकते हैं, यह मैं आपको इस video के अंदर दिखाऊं करना है, जैसे ही login पर click करेंगे, यह साइन का page खुलेगा, यहाँ पर आपको username जो कि आपका email address रहेगा वो डालना है, password डालके login पर click करना है, यहाँ पर second level authentication आएगा, वहाँ पर आपका पान कार्ड नमबर या तो फिर budget दोनों में से कोई भी एक चीज़ा आपको एंटर करन करना है, फिर authenticate पर click करना है, तो यह आपका dashboard open होगा, तो यहाँ पर dashboard पर आपके सारी information यहाँ पर आपको दिखाएगा, इद्वेल्यू, current value, short term gain, absolute return, अब यहाँ पर इद्वेस्ट में जाना है, उसके बाद में यूनिक offering, ICSF Freedom SIP में जाना है, यहाँ पर आपको जितने भी account होंगे, वो आपको दिखाएगे, उसमसे आपको account choose करना है, कि आपको कौन से account freedom SIP चालू करनी है, उस पर आपको select करना है, यहाँ पर आप एक साथ बहुत सारे पुरा family का account आप open कर सकते हैं, एक ही login में सारे के सारे पानक account open कर सकते हैं, तो select किजिए, select करने के बाद आपका जो mandate था, SIP के लिए, वो आपको यहाँ पर दिखाएगा, जो activate होगा हो, तो mandate आपको select करना है, यह mandate आप account opening के time पे ही register करवा सकते हैं, तो यहाँ पर mandate select करने के बाद, next पर click करना है, जैसे next पर click करेंगे, scheme selection का option आएगा, उस पर click किजिए, तो यहाँ पर यह page open होगा, जहाँ पर आपको AMC, ICICI ही दिखाएगी, यूदि फ्रीड़ा में साथी सिर्फ ICICI में ही है, उसके बाद में select nature, आप equity, hybrid, कोई भी प्रकार के nature की, जो scheme eligible है, उसमें आप invest कर सकता है, growth option क्लिक कर सकते है, growth या dividend, कोई भी option आप दोजों में से select कर सकते है, यहाँ पर growth option select करूँगा, यह हमें scheme searching करने के लिए कर रहा है, अक्मी सारे scheme eligible है, यहाँ पर आप कोई भी scheme पर click करेंगे, तो इस scheme के बारे में पूरी detail आपको दिखाएगी, उसका नाम, उसकी category, कितनी NAV है, कितना fund manage करती है, कौन से साल में scheme आए थी, कितने साल हुए है, और पूरी details वो scheme की यहाँ पर आपको दिखाएगा, इस तरह से आप कोई भी scheme की detail देख सकते हैं, यहाँ पर पूरी NAV की mobile से लेके, सारा का सारा data यहाँ पर आपको मिलेगा, तो यहाँ पर आप कोई भी scheme select कीजिए, पहले nature select कीजिए, अगर आपको पता है तो, यह तो भी आपको दूनते रहना पड़ेगा, फिल मैं growth option select करूँ करूँ कि क्योंकि मुझे growth ही करना है, मुझ multi-cap category की scheme select करूँगा, यहाँ पर आप इतने सारे nature में, जो मी scheme eligible है आपकर सकते है, फिर सर्च करेंगे, तो यह ICCA financial multi-cap fund जो scheme है, यह आएगी, क्योंकि multi-cap category में ICCA scheme है, यहाँ पर इसको आपका investment दिखाएगा, minimum investment, एक साल का return, तीन साल का return, पात साल का, फिल मैं स्कीम को select कर करूँगा, और फिर submit पर click करूँगा, जैसे submit पर click किया, यहाँ पर मुझे कुछ details मागेगा, कि कितनी amount की SIP करनी है, उसके बाद में, यहाँ पर हमें 1000 रुपे डानूगा, क्योंकि मुझे 1000 रुपे की SIP करनी है, फिर goal है तो select कर सकते है, गोल नहीं है, तो कोई बात नहीं कौन से तारिक आपको पैसे कटवाने है, यहाँ से आप select कर सकते है, एक select 28 तारिक तक है, इसमें आपको जो भी तारिक चाहिए, उसमें आप select कर सकते है, फिर SIP installment, 8 साल, 10 साल, 12 साल, 15 साल, जो भी आपको ठीक लगे, उतना आपको tenure select करना है, फिर नीचे, चेक बोक्स पर tick पारता है, फिर नेक्स पर click करना है, तो जैसे ही आप click करेंगे, यहाँ पर आपको दूसरा एक box खुलेगा, यहाँ पर SWP की जिस स्कीम के अदर करनी है, वो आपको स्कीम पूछेगा, यहाँ पर चार स्कीम अवेलेबल है, उसमें आपको उन भी एक स्कीम सेलेक कर सकते है, मैं यहाँ पर ICAC potential asset allocator funds select कर लेता हूँ, फिर SWP amount एंडर करनी है, यहाँ पर आपको दिखेगा कि एक हज़र का maximum, मैंने 15 साल का tenure भी है, तो मुझे मक्सिम तीन हजार रुपे का ही withdrawal, यादि कि SWP मिल सकती है, तो मैं यहाँ पर तीन हजार लिक दूँगा, क्योंकि उससे जद क्लिक करने सकते हैं, दूसरा जो पेज खुलेगा, यहाँ पर आपको पूरा चेक करना है, कि सारी डिटेल सही है या नहीं, एक एक डिटेल आप ठीक से चेक कर लीजिए, उसके बाद में नीचे दोनों में से कोई भी एक टिक मार्क हैं, उसके कर लीजिए, save and continue क्लिक कर सकत है, फिर आपके मोबैल में एक OTP आएगा, और एक इमेल पर भी OTP आएगा, दोनों में से कोई भी OTP, दोनों में से, एक कोई भी एक जेगे पर से लेके आप यहाँ पर confirm OTP कर सकते हैं, अब यहाँ पर आपको पूछेगा, कि अगर आपको पहला installment अभी के अभी invest करना है कि अगर साथ दिन के अंदर आपी जो SIB की डेट है, तो वह अगली डेट को जो डेट है, वहाँ पर पैसे नहीं काटेगा, उसी दिए एक महिने के बाद ही पैसे काटेगा, तो अगर साथ महिने के अंदर आपकी डेट आ रही है, पर इक्जांपल अगर साथ तारीख आपने रखी है, और आप 28-29 को SIB रजिस्टर कर रहे हैं, तो आपका पैसा कटेगा, लेकिन अगर आपने तीन ये चार डेट रखी है, तो पैसा नहीं कटेगा पहनी तारीख को, तो यहाँ पर पैसा काटने के लिए अग्यस पर क्लिक कीजिए, और फिर ये Easy Pay mandate select कीजिए, पिर ट और OTP is verified successfully, ये message आएगा, मतलब की आपका जो, फिरा बीटेश चेक कर लिजिए, स्कीम का नाम, amount, bank details, जो ये सब कुछ, ओके है, मतलब आपका SIB रेजिस्टर हो चुकी है, और आपका पहला इंस्टॉल्मेंट दिकने माला है, आज है कल में, तो डेश्बोड पर क्लिक कीज scheme, folio number, ESIP, amount, status in process, ये आपके पुरी process complete हो चुकी है, और दो working days के अंदर आपको इसके portfolio relation report में भी दिखाएगा, यहाँ पर अगर आप normal SIB शुरू करनी है, तो आप बहुत सारी AMC में आप कर सकते है, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा, तो आपको account ये करना है, आपको अगर बच्चे का भी account select करना चाहते है, तो भी कर सकते है, उसके नाप पर investment कर सकते है, scheme select कीजिए, जहाँ पर आपको दिखेगा कि सारे की सारी AMC में आप investment कर सकते हैं, एक साथ सारी AMC, किसी में भी investment कर सकते हैं, साथ में NPS हो गया, code accumulation plan हो गया, या तो फिर bonds, ये सबना आप investment एक ही platform के द्वरा कर सकते हैं, ज़र आप किसी fund का performance चेक करना है, और भी बहुत सारी facilities, ये एक ही platform के द्वरा कर सकते हैं, ज़ स्टॉप के अंदर है, और फ़न स्टॉप solution आपको है मिलेगा, तो दोस्तो ये थी जानकारी कि how to invest in freedom SIP, यानि कि freedom SIP में investment कैसे किया जाता है, तो ये था funds bazar online platform, चुकि एक बहुत ही बढ़िया platform है, और इसके link description box से आपको मिल जाएगी, वहां से आप investment कर सकते हैं, और साथ ये बहुत ही बढ़िया वक्त चल रहा है, investment करने के लिए mutual fund हो, या तो फिर equity market हो, लेकिन आप investment कीजिए, ये बहुत ही अच्छा वक्त है अभी, तो magic dish parma, अब आप से विदा लेता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में, एक और महत्त्व बुन जानकारी के साथ, जय हिन, जय बहुत है